नमस्कार and I welcome you all to Drx-Mentor. मैं हूं डॉक्टर जयंत और आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं five benefits of preparing GPAT. GPAT की प्रिपरेशन करने के कौन कौन से वो पांच इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो इंपॉर्टेंट है उन सभी फार्मेसी स्टूडेंट्स के लिए जो कि कंफ्यूज हैं कि gpat की प्रिपरेशन करें कि गवर्नमेंट pharmacist या ड्रग इंस्पेक्टर एग्जाम की प्रिपरेशन करें। तो उनको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे यदि आपने gpat की प्रिपरेशन करी है तो आपको सेपरेटली इन सभी pharmacist एग्जाम और ड्रग इंस्पेक्टर एग्जाम की प्रिपरेशन करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज बात करेंगे इन पांच पॉइंट्स के बारे में, कैसे gpat आपके नॉलेज को बूस्ट, बूस्ट करता है, गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आपकी हो जाती है यदि आप gpat की प्रिपरेशन करते हैं तो कौन-कौन सी स्कॉलरशिप्स मिलती हैं आपको यदि आप gpat क्वालिफाई करते हैं तो, कौन-कौन से कॉलेजेस से आप एम फार्म करते हैं if you have cleared the gpat exam, और कितना पैकेज आपको वहां से मिल सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, सो that आपको जो भी फार्मा रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। तो सबसे पहले यदि आपने gpat की प्रिपरेशन करी है तो आपको सब्जेक्ट की नॉलेज बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि gpat में आप जब स्टडी करते हैं तो आप कोई भी टॉपिक हो, चाहे आप जैसे, फॉर एग्जांपल टैबलेट की बात करें, यदि आपने टैबलेट पढ़ा हुआ है तो जस्ट आप जैसे यूनिवर्सिटी एग्जाम होते हैं वहाँ पर तो आप लिख के आ जाते हैं, कोई डिफरेंस नहीं आता आपके मार्क्स आने में, आपके मार्क्स बहुत अच्छे आ जाते हैं, आप क्लियर भी कर पाते हैं। लेकिन जब आप gpat की प्रिपेयर करते हैं और gpat में आपको कंसेप्ट चाहिए होता है, वहाँ पर आपको नॉलेज चाहिए होता है, तो आपको यहाँ पर इन डिटेल इन डेप्थ पढ़ना पड़ता है। जैसे टैबलेट के बारे में बात करें तो टैबलेट में आपको पूरा कंपोजिशन उसका पढ़ना पड़ता है कि एपीआई क्या होता है, इसके कंपोजिशन में क्या-क्या होते हैं, जैसे कि डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट क्या होते हैं, इसमें बाइंडर कौन सा यूज़ किया जाता है, इसमें स्वीटनर कौन सा यूज़ किया जाता है, स्वीटनर भी डिफरेंट टाइप की यूज़ किए जाते हैं, वो कार्सिनोजेनिक तो नहीं होते, नेचुरल स्वीटनर होते हैं, कुछ आर्टिफिशियल स्वीटनर होते हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं, कलरिंग एजेंट्स के बारे में पढ़ते हैं हम, इनके डिफेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं कि टैबलेट में कौन-कौन से डिफेक्ट्स आ सकते हैं। तो सभी कुछ हम पढ़ते हैं और बहुत इन डेप्थ में पढ़ते हैं और उनके नोट्स भी बनाते हैं जब हम gpat की प्रिपरेशन करते हैं, तो जो नोट्स हमको आगे आने वाले एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। साथ ही साथ आप इसमें एप्टीट्यूड भी पढ़ते हैं, जैसे कैलकुलेशंस होती हैं वो भी पढ़ते हैं, क्योंकि gpat exam में सारी कैलकुलेशन वगैरह भी आती हैं, तो ये सारे आपके क्लियर हो जाते हैं कॉन्सेप्ट वगैरह। साथ साथ आप क्या करते हैं कि एमसीक्यूज भी अटेम्प्ट करते हैं, तो आपको वन लाइन क्वेश्चन हो गए या फिर वन लाइन जो फैक्ट होते हैं वो भी आपको याद हो जाते हैं, और जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं वो भी आपको समझ आने लगते हैं, जो, और उसके प्रॉपर नोट्स बन जाते हैं। अब उनके नोट्स बनने के बन जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इन सभी एग्जाम्स में। आपने देखा होगा अभी बहुत सारे एग्जाम्स आए हुए हैं, जैसे कि डीएसएसबी का आया हुआ है, आरआरबी का नोटिफिकेशन भी आ चुका है, ठीक है। तो वहाँ पर जब आप pharmacist का syllabus देखेंगे, एक्सेप्ट एसएससी pharmacist, वहाँ पर सिर्फ नॉन टेक आता है।
लेकिन बाकी जो pharmacist होते हैं, ड्रग इंस्पेक्टर होते हैं या फिर टेक्निकल पोस्ट होती है गवर्नमेंट एग्जाम की, वहाँ पर बी जो बी फॉर्म का और डी फॉर्म का सारा syllabus होता है और वही syllabus आपका gpat exam में भी पूछा जाता है। तो यदि आपने वहाँ पर पढ़ा हुआ है, उसके प्रॉपर नोट्स बनाए हुए हैं, तो आपको यहाँ पर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप बी फॉर्म कंप्लीट करते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन होता है और कोई भी pharmacist एग्जाम आता है, सच एज एम्स का आता है, ईएसआईसी का आता है या आरआरबी का आता है, तो जस्ट आपको नोट्स रिवाइज करने हैं। सेपरेटली आपको पढ़ना नहीं है जाके पर्टिकुलर बुक की उसमें क्या लिखा हुआ था, आपके प्रॉपरली नोट्स बने हुए हैं तो आपको जस्ट रिवाइज करना है। तो इसलिए यदि आप gpat की प्रिपरेशन करते हैं तो आपकी इन सभी गवर्नमेंट pharmacist के एग्जाम की प्रिपरेशन ऑलरेडी हो जाती है। जस्ट आपको एडिशनल जो होते हैं, जैसे एडिशनली कुछ नॉन फार्मा पूछ लिया जाता है, जैसे कि आपका मैथ्स हो गया या फिर जीके जीएस वगैरह हो गया, तो वो सब आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ता है, बट आपको फार्मेसी फिर से नहीं पढ़ना पड़ता है क्योंकि आपका ऑलरेडी gpat के टाइम पे प्रिपरेशन हो गई होती है। तो आपकी इजीली आपकी ये एग्जाम क्वालिफाई हो जाते हैं। मेरी बात करूं, मेरे जितने फ्रेंड्स हैं जिन्हें भी gpat की प्रिपरेशन करी थी, एक मेरे फ्रेंड्स हैं वो आज एमपी में ड्रग इंस्पेक्टर है। मैं खुद pharmacist था, pharmacist के बाद अब मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। तो और भी ऐसे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं मेरे जिन्होंने gpat की प्रिपरेशन करी थी और फार्मेसी जो एग्ज़ाम है जैसे कि ड्रग इंस्पेक्टर वगैरह हो गया और pharmacist हो गया, उनके लिए उनको उतना ज़्यादा रिगरस पढ़ाई नहीं करनी पड़ी, ऑलरेडी उनके नोट्स प्रिपेयर थे और उनका ईजिली वहाँ पर सिलेक्शन हो गया। नेक्स्ट, जब आप gpat के लिए प्रिपेयर करते हैं तो आपको एम फॉर्म के कॉलेजेस अच्छे मिल जाते हैं, जैसे कि आपको niper मिल जाता है, BHU मिल जाता है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी मिल जाता है। ऑल्दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट कराती है बट syllabus उसका सेम होता है। प्राइवेट कॉलेजेस भी gpat जो क्वालिफाई होते हैं उनको प्रेफरेंस देते हैं, तो आपका एक अच्छे कॉलेज से एम फॉर्म हो जाता है। देखिए ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जितनी भी वैकेंसी आ रही है वहाँ पर वैकेंसी बहुत कम है pharmacist की। जैसे कि हम एसएससी की बात करें तो मात्र पचास पोस्ट आई हुई हैं और हम दिन ब दिन देखेंगे कि ये पोस्ट बहुत कम होती जा रही हैं और कम ही डिपार्टमेंट में ये पोस्ट आनी, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो अब हर जगह प्राइवेट पोजीशन ही आपको मिलेंगी। तो इसलिए इससे अच्छा है कि आप यदि बी फॉर्म करके जॉब में जाएंगे तो आपको वहाँ पे दस से बारह हज़ार रुपये मिलेंगे, प्रोडक्शन में जाएंगे या क्यू क्यू सी में जाएंगे तो दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। लेकिन यदि आप एम फॉर्म अच्छे कॉलेज से करके जाते हैं तो आपको बहुत अच्छा पैकेज मिलेगा, जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। तो अभी सब कुछ प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो आपको भी प्राइवेट इन फ्यूचर प्राइवेट नौकरी ही मिलेगी, आपको गवर्नमेंट नौकरी बहुत कम मिलेंगी। तो इसलिए एक एम फॉर्म जरूरी है, एम फॉर्म आप करें, एम फॉर्म के बाद आपको अच्छी सैलरी मिलेगी। अब एम फॉर्म करने के लिए आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है, जैसा कि आपको पता है gpat में बारह हज़ार चार सौ पर मंथ सैलरी मिलती है एम फॉर्म परस्यू करने के लिए। अभी थोड़ा सा डिलेमा है कि पीसीआई देगा कि यूजीसी देगा, उस पर भी क्लैरिफिकेशन जल्द आ जाएगा। बट यहाँ पर हाँ आपको स्कॉलरशिप मिलती है। अब आपको स्कॉलरशिप मिलती है तो आपका जो एम फॉर्म है वो फ्री में हो जाएगा, तो आपको gpat की प्रिपरेशन करना चाहिए। इसके बाद यदि आपका मूड बनता है तो आप पीएचडी कर सकते हैं। पीएचडी में भी अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिलती है।
पीएचडी जैसे आप niper वगैरह में करते हैं तो आप जैसे ही एम फार्म करते हैं फार्माकोलॉजी में, और फार्माकोलॉजी में जब पीएचडी करते हैं तो वहाँ पर फार्माकोलॉजी ही पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम में पूछी जाती है, जो कि आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई होती है बी फॉर्म के टाइम पे। कुछ एडिशनल होता है तो वो आपको थोड़ा सा रिवाइज करना होता है, बट वो भी आपकी प्रिपरेशन GPAT में हो जाती है, जहाँ पर आपको जो स्कॉलरशिप मिलती है वो सैंतीस हज़ार पर मंथ मिलती है। यदि आपने हॉस्टल लिया है तो लिया है तो ठीक है, अदरवाइज आपको एच आर ए मिलता है जो कि सिटी सिटी वेरी करता है। एस आर एफ जब आप तीन दो साल बाद जब एस आर एफ होते हैं तब आपको बयालीस हज़ार पर मंथ आपको स्कॉलरशिप मिलती है। तो पीएचडी भी आपकी लगभग फ्री में हो जाती है और अच्छा खासा अमाउंट आपकी सेविंग भी हो जाती है, तो आप पीएचडी भी कर सकते हैं। फिर आगे एनपीडीएफ होता है, आरए होता है, जिसमें भी अच्छी सैलरी मिलती है। यदि आपने GPAT प्रिपेयर किया है तो आप आगे इन सब स्कॉलरशिप्स को भी अवेल कर सकते हैं। तो स्कॉलरशिप अच्छी खासी मिलती है आप यदि GPAT की प्रिपरेशन करते हैं तो। नेक्स्ट हाईएस्ट पैकेज आपको मिलता है, जैसे ये niper हैदराबाद का मैंने डेटा लिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडियन पैकेज यहाँ पर दिया हुआ है। अठारह उन्नीस में लगभग छः लाख का पैकेज था, उन्नीस बीस में लगभग नौ सात लाख का पैकेज गया, बीस इक्कीस में लगभग साढ़े आठ लाख का पैकेज, इक्कीस बाईस में लगभग नौ लाख, नियरली नौ लाख का पैकेज यहाँ पर गया है। तो बहुत अच्छा खासा पैकेज आपको मिल जाता है। यदि हम इसको कंपेयर करें pharmacist से, सेंट्रल गवर्नमेंट के pharmacist की बात करें, जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट के pharmacist को लगभग छः लाख सैलरी मिल छः लाख सैलरी मिलती है सालाना, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पैकेज है लगभग नौ लाख का है, और ये हर साल आपका बढ़ता रहता है। जैसे आप कोई भी कंपनी स्विच करते हैं तो आपको लगभग थर्टी परसेंट इंक्रीमेंट मिल जाता है, तो ये आपका पैकेज भी बढ़ता रहता है, ठीक है। बट जो pharmacist का एक आ, होती है पोस्ट, वहाँ पर ये सैलरी बहुत कम बढ़ती है, इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती है, एक्सपोनेंशियली नहीं बढ़ती है। लेकिन अब प्राइवेट में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है, सैलरी वगैरह बहुत ज़्यादा मिलती है। यहाँ पर आपको डाइवर्स वो भी मिलता है, वर्क कल्चर भी मिलता है। लेकिन pharmacist में क्या होता है कि बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि जब आप pharmacist डे वन पे ज्वाइन करते हैं और जब आप रिटायर होते हैं लास्ट में, तब आपका एक ही काम होता है कि आपको मेडिसिन ही डिस्ट्रीब्यूट करना है, इशू करना है, आपको और कोई रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी चेंज नहीं होती है, जो कि डिसअपॉइंटिंग होती है। यदि आपने आ, यदि आप थोड़ा सा अपने करियर के लिए है कि मुझे बहुत डाइवर्स काम करना है, तब आपको ये दिक्कत आएगी एक दो साल बाद कि यार मैं क्या कर रहा हूँ कि सिर्फ एक ही काम है यहाँ पर मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट करने का, कोई भी आपको अदर रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में चेंजेस नहीं होता है। तो आप यदि GPAT करते हैं और एम फार्म अच्छे कॉलेज से करते हैं तो आपका पैकेज बहुत अच्छा जाता है। और अब यही बचा हुआ है क्योंकि गवर्नमेंट जॉब्स वैसे भी बहुत कम आ रही हैं, तो आपको प्राइवेट की तरफ। नमस्कार and I welcome you all to Drx-Mentor। मैं हूं डॉक्टर जयंत और आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं five benefits of preparing GPAT. GPAT की प्रिपरेशन करने के कौन कौन से वो पांच इंपॉर्टेंट।